हाई फ्रेर्स आज हम मनाएंगे कद्दू की सबची जिसे कद्दू की सबची खाना पसंद नहीं होगा ना फ्रेर्स वो भी आज से कद्दू की सबची भर भर के खाएगा चलिए शुरू करते हैं इस रेसीपी को बनाना इसके लिए मैंने लिये ये तीन कद्दू के टुकडे, विज़न में लगबक आदफ किलो है, मैंने इसे पानी से अच्छे से धो लिया है, मैंने छोटे साइज के कद्दू लिये हैं, क्योंकि इसके छिलके बड़े सौप-सौपड होते हैं, और छिलके सहीद इसको बनाने मे स्वाद और भी बढ़ जाता है आप चाहें तो बड़े साइज का कद्दू भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपको छिलके सहीद कद्दू की सबजी खाना पसंद नहीं होगा फ्रेंड तो आप छिलके निकाल दें अब हम जल्दे से सारे कद्दू को चागू की मदद से छोटे छोटे टुकडों में कट कर लेंगे। हम ने सारे कद्दो को कट कर लिया है अब चलते हैं गैस की और रखते हैं कड़ाही को मिडियम फ्लेम पर और डाले एक छोटी कटोरी तेल और तेल को थोड़ा गरम होने दें यहाँ पर हमारा तेल गरम हो गया है, अब डाले एक चमबस जीरा, आठ से दस चौप्ट लसुन की कलिया, तीन सुखी लाल मिर्च और एक मिडियम चौप्ट प्याज अब इन सब को करशी की मदद से मिला ले और भूल ले इनके गोल्डन ब्राउन होने तक अब देख सकते हैं फ्रेंस, ये गोल्डन ब्राउन हो गया है, अब डाले तीन आमचूर को और मिला ले, जो कद्दू की सबजी के फ्लेवर को और भी बढ़ा देगा अब एड़ करें कटे हुए कद्दू को और अच्छे से मिला ले और ढ़क कर कुछ जेड़ तक पकने दे, आकि कद्दू जल्दी से सौप्ट और नरम हो जाए अब ढ़कन को निकालते हैं और कर्ची की मदद से कद्दू को मिला लेते हैं आप देख सकते हैं फ्रेंस, हमारे कद्दू धीरे-धीरे करके सौप्ट होते जा रहे हैं लगबक कद्दू 50% को खोच चुका है अब डाले एक छोटा चमच हल्दी पॉडर, साथ ही डाले एक छोटा चमच लाल मिर्च पॉडर, एक बड़ा चमच धनिया पॉडर, एक छोटा चमच गरम मसाला और इन सब को अच्छे से मिला के कोच देर तक मसालों के साथ पका ले अब डाले एक मिडियम साइज चॉप टमाटर और एक चमच नमक टमाटर के उपर और धक कर दो मिनट तक पकने दे ऐसा करने से टमाटर जल्दी से गल जाते हैं फ्रेंस, अब धकन को निकालते हैं और कद्दो के साथ सभी टमाटर को मिला लेते हैं और कद्दू को टमाटर के साथ कुछ देर तक पकने दें जब तक टमाटर पुरी तरह से घूल न जाए और कद्दू के साथ मिल न जाए यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंस हमारे कद्दू पुरी तरह से पक गए हैं मैंने इस कद्दू की सबजी को सुखा ग्रेवी वाला बनाया है आप चाहे तो इसे रसा वाला सबजी भी बना सकते हैं एक गिलास पानी एट करके अच्छा बॉइल होने के बाद उतार दें तो यह सबजी रसा वाला बन जाएगा बट मुझे इसे सुखी ग्रेवी वाला ही खाना पसंद है हमारी कद्दू की सबजी भी बनकर तयार है अब चौप्ट हरा दाया डाल दे और इसे सर्व कर दें तो लीजिए पेस है सुपर टेस्टी सुपर डेलेसियस कद्दू की सबजी आप इसे चावल के साथ या फिर रोटी के साथ एंजोई कर सकते हैं जरूर ठ से कद्दू की सबजी को भरबर के खाएगा घर पर बनाए इस रेसिपी को फ्रेंस और अपना अनुभाव जरूर सेयर करें कॉमेंट करके अगर फ्रेंस आपको आज की रेसिपी पसंद आई है तो हमारे इस वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत बुलिएगा तब तक की लिए गुड़ बाई एंड टेक केर